सो, अब अपन क्या करने वाले हैं, now we are going to ensure कि CARO 20 के अंदर ये जो 21 क्लॉजेस हैं अपने को एकदम चुटकियों में याद हो जाए। बिल्कुल ऐसा होना चाहिए कि बॉस हेडिंग देखा, क्वेश्चन देखा, समझ आ गया कि हाँ भाई CARO 20 में रिपोर्टिंग होना है, तो वो चीज अपने को एकदम समझ में आ जाना चाहिए, वो चीज एकदम अपने को याद हो जाना चाहिए। So how to remember all the 21 clauses, बहुत इजीली याद हो जाएगा। अब अपन कुछ टेक्निक्स यूज करेंगे, एक स्टोरी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, एक स्टोरी मैं आपको सुनाऊंगा, भली फनी स्टोरी है, आपको लग सकता है कि क्या बेतुका सा स्टोरी है, बट सुनो अच्छे से और एक कमिटमेंट लो कि कम से कम 5 लोगों को ये कहानी सुनाने वाले हो, ठीक है। उसके बाद देखना एकदम पूरा का पूरा जो क्लॉजेस है एकदम फ्लो में याद हो जाएगा, ठीक है, फ्लो में याद हो जाएगा। आ, तो देखना ये जो स्टोरी है, सबसे पहले मैंने क्या किया, हेडिंग्स लिख ली है, हर एक क्लॉज का हेडिंग लिख लिया, आप भी ऐसा करो। क्लॉज नंबर 1 फिक्स एसेट्स के बारे में था, क्लॉज नंबर 2 इन्वेंट्री के बारे में था, clause number 3 was regarding investments, guarantee, security, loans and advances. Clause number 4 was regarding compliance with section 185, 186. Clause number 5 was regarding public deposit. Clause number 6 cost records. Clause number 7 statutory dues. Clause number 8 is unrecorded income. Clause number 9 is repayment of dues. Clause number 10 is application of money raised by public issue and preferential allotment. Clause number 11 is fraud. 12 is Nidhi company, 13 is transactions with related party, 14 is internal audit, 15th is non-cash transaction, 16th is NBFC, 17th is cash losses, 18th is कि जो ऑडिटर रिजाइन करके चला गया था तो इनकमिंग ऑडिटर को कंसिडरेशन देखना पड़ेगा। Clause number 19 is going concern, 20 is transfer of unspent CSR amount and 21 is qualification और adverse remark in CARO report of group companies. ठीक है, सबसे पहला अपना ऑब्जेक्टिव होगा कि बस याद होना चाहिए सारे के सारे क्लॉजेस। ऐसा होना चाहिए कि क्लॉज नंबर का हेडिंग देखते ही याद आ जाए। क्लॉज नंबर याद करना अपना प्राइमरी ऑब्जेक्टिव नहीं है, क्लॉज नंबर भी याद करेंगे बाद में, लेकिन पहले क्या करना है, इंश्योर करना है कि सारे क्लॉज नंबर्स देखते ही एकदम रैंडमली दिमाग में क्लिक हो जाए। तो देखना, स्टोरी आपको लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ सुनना है, दिमाग में रजिस्टर करना है और फिर उसके बाद आप क्या कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके स्टोरी लिख सकते हो। मैं इतनी बार रिपीट करूंगा कि आप इजिली लिख पाओगे, और रादर अपना तड़का मार के लिखना, जो कुछ तड़का मारना चाहते हो, कुछ एडिशंस करना चाहते हो। तो ये जो देखना, ये जो कहानी है, ये जो स्टोरी है, this is a story about a girl called Nidhi. ये जो कहानी है ये किसके बारे में है, ये है about a girl called Nidhi. तो एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी। वाह वाह वाह, एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी। वो लड़का डायरेक्टर था, वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास बहुत सारा अनरिकॉर्डेड इनकम था, बहुत सारा पैसा था, अनरिकॉर्डेड इनकम था, ठीक है। तो एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी। वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास बहुत सारा अनरिकॉर्डेड इनकम था और उस अनरिकॉर्डेड इनकम से उसने बहुत सारा फिक्स्ड एसेट्स खरीद रखा था, बहुत सारा इन्वेंट्री खरीद रखा था, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट ले रखा था, ठीक है। <clears throat> लेकिन वो जो डायरेक्टर है ना, वो जो आदमी है, वो बहुत भला मानुस था, काफी सारे सीएसआर एक्टिविटीज भी करता था, काफी सारे सीएसआर एक्टिविटीज भी करता था, सोशल यू नो समाज सेवा भी करता था, ठीक है। तो एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी, वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास बहुत सारा अनरिकॉर्डेड इनकम था, फिक्स्ड एसेट्स था, इन्वेंट्री था, इन्वेस्टमेंट्स थे, और वो साथ ही साथ सीएसआर एक्टिविटीज भी करता था। अब निधि ने सोचा क्या करूं क्या करूं, कैसी सेटिंग बैठाऊं। अब निधि ने उस लड़के को प्यार में फंसा लिया और उस लड़के के साथ, उस डायरेक्टर के साथ नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर कर लिया। क्या कर लिया? नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर कर लिया। सबसे पहले किसी भी स्टूडेंट का अगर नाम निधि है तो हाथ जोड़कर माफी मांग रहा हूं भाई, मेरा इंटेंशन आपकी फीलिंग्स को यू नो ऑफेंड करना नहीं है, सिर्फ स्टोरी के थ्रू हम लोग कॉन्सेप्ट याद कर रहे हैं। और रैदर जिसका नाम निधि होगा उसको हमेशा के लिए याद हो जाएगा, तो you will be thankful to me. तो एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी, एक लड़के पे वो मरती थी। वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास बहुत सारा अनरिकॉर्डेड इनकम था, फिक्स एसेट्स था, इन्वेंट्री था, इन्वेस्टमेंट था। और क्या हुआ, उस लड़की ने, निधि ने उस लड़के के साथ बहुत सारा non cash transaction enter, non cash transaction enter कर लिया। क्या कर लिया? नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर कर लिया, that is transaction in kind enter कर लिया। और उस लड़के के अंदर अच्छी बात क्या थी कि वो बहुत सारा सीएसआर एक्टिविटीज भी करता था, बहुत सारा सीएसआर एक्टिविटीज भी करता था। अब जब निधि ने उस लड़के से शादी कर ली तो निधि ने उसे बोला चलो ना बहुत सारा पैसा कमाते हैं, और उसके मन में बहुत सारा लालच भर दिया पैसा का। Already he had a lot of money, he had unrecorded income, he had fixed assets, he had inventory, he had investments, ठीक है। और, अ, अब उसने क्या बोला, एक काम करते हैं, बहुत सारा पैसा कमाते हैं, एक कंपनी सेट करते हैं, उस कंपनी में बहुत सारा फंड्स लगाएंगे और उस कंपनी से अपने आप को लोन देंगे। क्या बोल रही है निधि? एक कंपनी सेट करेंगे, कंपनी बनाएंगे और कंपनी से अपने आप को बहुत सारा लोन देंगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए पहले निधि ने क्या किया, भाग के शादी की। क्या किया, भाग के शादी करी। तो यहां पे कहानी में एक और चीज है, एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी, वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास बहुत सारा अनरिकॉर्डेड इनकम था, फिक्स एसेट्स था, इन्वेंट्री था, इन्वेस्टमेंट था, सीएसआर एक्टिविटीज करता था। अब निधि ने क्या किया, उस लड़के के साथ नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर कर लिया और दोनों ने भागकर एक कॉस्टली शादी कर ली। क्या कर लिया, कॉस्टली शादी कर लिया, कॉस्टली कॉस्टली शादी कर ली। उसके बाद शादी हो गई। अब निधि ने बोला कि क्या करेंगे, कंपनी बनाते हैं और कंपनी बनाकर, कंपनी बनाकर अपने आप को ही लोन देंगे। कंपनी बनाकर क्या करेंगे, अपने आप को ही लोन देंगे, that is loan to directors. बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स करेंगे, इंटर कॉर्पोरेट इन्वेस्टमेंट्स करेंगे। अब उसके लिए क्या चाहिए, बहुत सारा पैसा चाहिए। पैसा कहां से आएगा? तो अब उन लोगों ने दिमाग लगाया, पैसा कहां से लें, कहां से लें, कहां से लें। निधि ने बोला एक काम करते हैं, पब्लिक डिपॉजिट से पैसा रेज करते हैं, आईपीओ रेज करते हैं, एफपीओ रेज करते हैं, एफपीओ के माध्यम से पैसा रेज करते हैं, हमारे कुछ जान पहचान के रिश्तेदार है, प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से पैसा रेज करते हैं, बैंक से लोन उठाते हैं, गवर्नमेंट से लोन लेते हैं, डेबेंचर, डेबेंचर्स इशू करके पैसा रेज करते हैं। तो जहां से हो सका वहां से पैसा रेज कर लिया पब्लिक डिपॉजिट के थ्रू।
आईपीओ के थ्रू, एफपीओ के थ्रू, बाकी लेंडर से पैसा ले लिया, डिफॉल्ट किया, ऑब्वियसली पैसा ले लिया, बैंक से ले लिया, डिबेंचर होल्डर से ले लिया, बट रिपे तो कर नहीं पाई, डिफॉल्ट करा रिपेमेंट में, मगर रेज कर लिया, ठीक है, पब्लिक डिपॉजिट के थ्रू, आईपीओ के थ्रू, एफपीओ के थ्रू, प्रेफरेंशियल, अ, अलॉटमेंट के थ्रू, अ, बाकी लेंडर्स के थ्रू पैसा रेज कर लिया। और फिर क्या रिपे किया? रिपे नहीं किया, बहुत सब डिफॉल्ट कर दिया, किसी का पैसा नहीं दिया, जो लेंडर से पैसा लिया था उनका भी पैसा नहीं दिया। उसके बाद जो एम्प्लॉय का प्रोविडेंट फंड बनता था, ईएसआई बनता था, जो गवर्नमेंट के टैक्सेस बनते थे, वो भी पे नहीं करा, स्टैट्यूटरी ड्यूज वहां भी डिफॉल्ट कर दिया, ठीक है, वहां भी क्या कर लिया, डिफॉल्ट कर लिया। और ये सारा पैसा को क्या किया, मिसयूज किया, मिसयूटिलाइज किया, अपनी हनीमून ट्रिप में लगा दिया, गलत जगह खर्च कर लिए, एक दूसरे को लोन दे दिया, ठीक है। तो ऑल दिस इज हैपनिंग। और ये लोग क्या कर रहे हैं, जिंदगी के मजे कर रहे हैं। अब शादी के बाद क्या होता है भाई, शादी के बाद हनीमून भी तो होता है सर, यस। तो ये लोग भी क्या हो गए, जब बहुत सारा पैसा कमा लिया, जब इतना पैसा इकट्ठा कर लिया आईपीओ के थ्रू, एफपीओ के थ्रू, तो हनीमून सेलिब्रेट करने स्विट्जरलैंड चले गए। और हनीमून के बाद क्या होता है, हनीमून के बाद तो सर बच्चा होता है। तो इनका भी एक छोटू सा बच्चा हो गया और लाइफ में हो गई रिलेटेड पार्टी की entry, that is transaction with related party. और फिर तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया। फिर क्या हो गया सर, तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया। फिर क्या हुआ, तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया, लेकिन वो जो बच्चा पैदा हुआ वो निकल गया इंटरनल ऑडिटर। वो क्या निकल गया, इंटरनल ऑडिटर, ठीक है, वो निकल गया इंटरनल ऑडिटर। <coughs> अब देखो अभी तक सब कुछ सही चल रहा था, सही चल रहा था, सही चल रहा था। अब यहां पे क्या हो गया, इन लोगों ने एक गलती कर दी। क्या गलती कर दी, अब इन्होंने बोला कि एक एनबीएफसी खोलते हैं। क्या करते हैं, एक एनबीएफसी खोलते हैं। अब जैसे ही एनबीएफसी खोला, एनबीएफसी चला नहीं पाए, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। और कहते हैं ना कि जब इंसान के साथ गलत होता है तो सब कुछ एक साथ ही गलत होता है। अब क्या हुआ, एनबीएफसी खोला, सारा पैसा एनबीएफसी में लगा दिया। अब इनका बहुत सारा कैश लॉसेस हो गया, बहुत सारा कैश लॉसेस हो गया। इतना कैश लॉसेस देखकर ऑडिटर्स भी रिजाइन करके चले गए। इनका गोइंग कंसर्न खतरे में आ गया, इनका गोइंग कंसर्न खतरे में आ गया। क्या आ गया, इनका गोइंग कंसर्न खतरे में आ गया। और नहीं तो वो जो भला मानुस था, जो इतना सारा सीएसआर एक्टिविटी करता था, वो सीएसआर अमाउंट भी स्पेंड नहीं कर पाया, ठीक है। So that is what that happened with them. All lot of mishaps after the NBFC opened. Cash losses, auditors छोड़ के चले गए, गोइंग कंसर्न खतरे में आ गया, ये सारा कुछ हो गया, अनस्पेंड सीएसआर अमाउंट, ये सारा कुछ हो गया, ठीक है। तो देखने के बाद कहानी फिर से रिकॉल करते हैं। एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी। एक लड़की थी निधि, एक लड़के पे वो मरती थी। वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास अनरिकॉर्डेड इनकम था, बहुत सारा फिक्स एसेट था, इन्वेंट्री था, इन्वेस्टमेंट था, ठीक है। अब निधि ने क्या किया, लड़के के साथ नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर करा और जाकर भाग कर एक कॉस्टली शादी कर ली, महंगी शादी कर ली। और उसके बाद बोला कि अब एक बिजनेस करते हैं, कंपनी खोलते हैं, उससे अपने आप को लोन देंगे, डायरेक्टर्स को लोन देंगे, सेक्शन 185। अब क्या चाहिए, बहुत सारा पैसा।
तो हर वे से पैसा रेज करा, IPO, FPO, preferential allotment, lenders के थ्रू लेंडर से पैसा ले लिया, डिफॉल्ट कर दिया, बट पैसा तो ले लिया, हर तरीके से पैसा रेज कर लिया, ठीक है, और फिर पेमेंट में डिफॉल्ट कर दिया। फिर क्या हो गया, सारे पैसे लेकर ये कहाँ चले गए, हनीमून बनाने, हनीमून ट्रिप एंजॉय करने। और हनीमून के बाद क्या हो गया, बच्चे, दैट इज लाइफ में छोटू सा बच्चा का एंट्री हो गया, that is transaction with related party, जो कि निकल गया इंटरनल ऑडिटर, जो कि निकल गया इंटरनल ऑडिटर, ठीक है। और जब बच्चा पैदा हो गया, क्योंकि वो खुद इंटरनल ऑडिटर था, तो अब बच्चा पैदा होने के बाद क्या हो गया कि तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया, तो लाइफ में छोटू से बच्चे की एंट्री हो गई, अब तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया, तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया, ठीक है। अब जब फ्रॉड हुआ, अब जब फ्रॉड हुआ, आप ऐसा भी याद रख सकते हो, इंस्टेड ऑफ रिमेम्बरिंग कि वो बच्चा इंटरनल ऑडिटर था, आप एक काम करो, ऐसा याद रखो कि तीनों ने मिलकर फ्रॉड किया, उसके बाद फ्रॉड का पता लगाने के लिए इंटरनल ऑडिटर्स अपॉइंट कर लिए गए। क्या हो गया, इंटरनल ऑडिटर्स अपॉइंट कर लिए गए, ठीक है। अब इन लोगों ने क्या किया, एनबीएफसी खोली, और फिर क्या हो गया, जैसे ही एनबीएफसी खोला सब कुछ गलत हो रहा है, non cash transaction, NBFC cash losses, पुराने ऑडिटर्स छोड़ के चले गए, गोइंग कंसर्न, सीएसआर अमाउंट भी खर्च नहीं कर पाए, और, और तो और जो कंपोनेंट्स के ऑडिटर्स थे उन लोगों ने भी एडवर्स रिमार्क रेज कर दिया इन द CARO रिपोर्ट। जो कंपोनेंट्स के ऑडिटर्स थे उन लोगों ने भी एडवर्स रिमार्क रेज कर दिया इन द CARO रिपोर्ट। अब देखना स्टोरी के थ्रू भी आप सारे क्लॉज नंबर याद रख सकते हो। एक लड़की थी निधि, दैट इज निधि कंपनी के क्लॉज की बात हो रही है। एक लड़के पे वो मरती थी, वो लड़का डायरेक्टर था जिसके पास बहुत सारा अनरिकॉर्डेड इनकम था, तो अनरिकॉर्डेड इनकम वाला क्लॉज हो गया। उसके बाद बहुत सारा फिक्स एसेट था, इन्वेंट्री था, इन्वेस्टमेंट था, ये सारे क्लॉजेज हो गए। उन लोगों ने भागकर कॉस्टली शादी कर ली, तो कॉस्ट रिकॉर्ड वाला क्लॉज हो गया। उसके बाद बहुत सारा पैसा चाहिए तो इन्होंने कंपनी खोला और कंपनी खोलकर डायरेक्टर्स को लोन दिए, सेक्शन 185, 186 वाला क्लॉज हो गया। बहुत सारा पैसा चाहिए तो पब्लिक डिपॉजिट के क्लॉज हो गया, आईपीओ, एफपीओ और प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट वाला एक क्लॉज हो गया। जो लेंडर से पैसा लेकर डिफॉल्ट कर दिया, रिपेमेंट ऑफ लोन्स, वो वाला एक क्लॉज हो गया। तो ये सारा हो गया। उसके बाद क्या हो गया, हनीमून गए, छोटू सा बच्चा पैदा हुआ, that is related party transaction, transaction with related party एक क्लॉज हो गया। तीनों ने मिलकर फ्रॉड करा, फ्रॉड वाला एक क्लॉज हो गया। फिर इंटरनल ऑडिटर्स अपॉइंट हो गया तो इंटरनल ऑडिटर का एक क्लॉज हो गया। और फिर एनबीएफसी खोला तो एनबीएफसी के क्लॉज। और फिर क्या हो रहा है, कैश लॉसेज, ऑडिटर्स छोड़ के चले गए, गोइंग कंसर्न, अनस्पेंट सीएसआर। तो आप एकदम सारा क्लॉजेस याद रख सकते हो। अब सीक्वेंस में भी याद रखना बहुत सिंपल है, मैं बताऊंगा कैसे। सबसे पहले लॉजिकली आप देखो, पहला तीन क्लॉजेस सीक्वेंस में बहुत इजीली याद रहेगा, इधर पहला चार क्लॉजेस बहुत इजीली याद रहेगा। पहला फिक्स्ड एसेट, दूसरा इन्वेंट्री, तीसरा इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट्स गारंटी सिक्योरिटी, ये तो बहुत आसान से याद रहता है। कंपनी का फिक्स्ड एसेट, इन्वेंट्री, इन्वेस्टमेंट्स। उसके बाद क्या हो गया, सेक्शन 185, 186, that is inter corporate loans and investment, loan to directors, ठीक है। अब देखना क्लॉज 7 तो स्टैट्यूटरी ड्यूज है। क्लॉज 7 एक ऐसा क्लॉज है नॉर्मली हर किसी को याद रहता ही रहता है, हर किसी को याद रहता है। <coughs> मैंने आपको बताया था कि क्लॉज 9, 10, 11 ये तीन क्लॉजेस आप सीक्वेंस में करो हमेशा।
क्लॉज 9 में क्या था कि लेंडर से लोन लिया, रिपेमेंट में डिफॉल्ट किया। क्लॉज 10 में क्या था कि आईपीओ के थ्रू पैसा रेज करा, एफपीओ के थ्रू पैसा रेज करा, प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के थ्रू पैसा रेज करा। तो वहाँ पे देखना है कि सही जगह यूटिलाइज हुआ कि नहीं, सेक्शन 42 का कंप्लायंस। और फिर अगर मिस यूटिलाइजेशन किया तो मैंने बताया फ्रॉड हो गया। तो तीन क्लॉजेस मैंने आपको बताया था कि 9 10 11 सीक्वेंस में याद कीजिए, एकदम सिंपल से याद होगा। 9 was repayment of dues, 10 was application of money raised by public issue and preferential allotment, and 11 is fraud. 11 is fraud. उसके बाद देखना क्लॉज नंबर 16 से लेके 21 तक आपको बहुत इजीली याद हो जाएगा सीक्वेंस में। आप खाली इतना याद रखो एनबीएफसी, एनबीएफसी खोलते ही क्या हुआ था, कैश लॉसेस हो गए, ऑडिटर्स छोड़ के चले गए, गोइंग कंसर्न खतरे में आ गया, सीएसआर अमाउंट भी खर्च नहीं कर पाए और कंपोनेंट्स के ऑडिटर्स ने भी एडवर्स रिपोर्टिंग कर दिया। तो एनबीएफसी का क्लॉज नंबर याद है, क्लॉज नंबर 16। अब क्या हो गया, कैश लॉसेस हो गया, ऑडिटर्स छोड़ के चले गए, गोइंग कंसर्न खतरे में आ गया, unspent CSR amount and qualification और एडवर्स रिमार्क। तो एकदम सीक्वेंस में याद हो गया। Clause number 16 NBFC, clause number 17 cash losses, clause number 18 is consideration of issues raised by outgoing auditor, clause number 19 is going concern, 20 is unspent CSR amount and 21 is qualification और एडवर्स रिमार्क इन CARO रिपोर्ट। फिर मैंने आपको बताया था कि क्लॉज 12 और 15 साथ में याद रखो। 12 was Nidhi companies and 15 was, 16 was NBFCs। तो मैंने आपको बताया था 12 और 16 साथ में याद रखो। और फिर मैंने आपको बताया था कि क्लॉज नंबर 13 क्या था, ट्रांजैक्शन विद रिलेटेड पार्टी, और मैं कौन था, रिलेटेड पार्टी था, मेरा बर्थडे 13 को था। And I am also the internal auditor. तो क्लॉज नंबर 14 इंटरनल audit के बारे में है। क्लॉज नंबर 14 क्या है, इंटरनल audit के बारे में है। Clause number 15 is non cash transaction with directors. आप ऐसा याद रख सकते हो, <clears throat> निधि ने जब नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर करा, मतलब एक तरीके से सगाई करी, एंगेजमेंट करा, काइंड में ट्रांजैक्शन एंटर करा ना, तो रिंग पहनाया और रिंग पहनाकर बदले में कंपनी के शेयर्स ले लिए, रिंग पहनाया बदले में कंपनी के शेयर्स ले लिए। निधि ने कंपनी के डायरेक्टर के साथ नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर करा और वो 15 तारीख को करा। कब करा, 15 तारीख को करा। तो याद रखना निधि की सगाई कब हुई थी, निधि ने नॉन कैश ट्रांजैक्शन एंटर कब करा था, 15 तारीख को करा था। That is 15, that is 15 is non cash transaction. Clause number 15 is non cash transaction. 16 NBFC है, एनबीएफसी का याद होती 21 तक मेरे को याद है, 9 10 11 मेरे को सीक्वेंस में याद है, 1 2 3 मेरे को सीक्वेंस में याद है। क्लॉज 7 स्टैच्यूटरी ड्यूज नॉर्मली हमेशा याद रहता ही है। तो एक तो आप ऐसे याद रख सकते हो और दूसरा स्टोरी के माध्यम से याद रख सकते हो कि वो क्लॉजेस आपके दिमाग में तो हमेशा बैठे हुए ही होंगे। तो remember any way you want, मैं आपको कोई निमोनिक बना के नहीं दे रहा, फ्लो में बहुत आराम से याद हो सकता है यार। फिक्स एसेट्स, इन्वेंट्री, इन्वेस्टमेंट, फिर वो सेक्शन 185, 86 है, पब्लिक डिपॉजिट है, कॉस्ट रिकॉर्ड है। स्टैच्यूटरी ड्यूज का क्लॉज बहुत सिंपल है, अनरिकॉर्डेड इनकम का बहुत सिंपल है, 9 10 11 साथ में याद हो जाता है अपने को, 12 16 साथ में याद हो जाता है, और 13 मेरे 13 वाज रिलेटेड पार्टी वाला थिंग तो वो याद रहता है। सगाई 15 को हुआ था, नॉन कैश ट्रांजैक्शन 15 को हुआ था, नॉन कैश ट्रांजैक्शन याद रहता है, 16 एनबीएफसी है तो बाकी सीक्वेंस में याद रहता है। और बाकी वो जो स्टोरी है जो मैंने आपको बताया है, जो आप क्या करने वाले हो, कम से कम जाकर 15 लोगों को सुनाने वाले हो, एटलीस्ट 5 लोगों को तो सुनाई देना, 15 लोगों को नहीं भी सही तो 5 लोगों को तो सुनाई देना, उसमें तड़का वगैरह लगा के भी क्या कर सकते हो, लिख सकते हो।
सो एक तो मैंने आपको तरीका बताया story, story of the girl called Nidhi, और मैंने आपको बताया एक सीक्वेंस टेक्निक कि क्लॉज नंबर 1 से लेकर 3 तक आप एक साथ याद रखो, बहुत इजीली याद हो जाएगा। क्लॉज नंबर 9 से लेकर 11 तक एक साथ याद रखो, बहुत सिंपली याद हो जाएगा। क्लॉज नंबर 12 और 16 को एक साथ याद रखो, बहुत इजीली याद हो जाएगा। 15 was that non cash transaction, सगाई वाला पार्ट अपने आप याद हो जाएगा, और 16 याद है तो 17 से 21 तो अपने आप याद हो जाएगा। और बीच में तो वो क्लॉज 7 स्टैट्यूटरी ड्यूज का है, क्लॉज 8 क्या है अनरिकॉर्डेड इनकम का है, स्टैट्यूटरी ड्यूज से पहले कॉस्ट रिकॉर्ड है, पब्लिक डिपॉजिट है, वो याद रह जाएगा, इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक चीज़ और याद रखना कि यहाँ पे काफ़ी सारे क्लॉजेस जो हैं वो सेक्शन के कंप्लायंसेस के बारे में है। जैसे clause 4 is talking about compliance of section 185, 186 का ऑडिटर रिपोर्ट करेगा about the compliance of section 185, 186। उसके बाद अगर हम बात करें तो जो क्लॉज नंबर 10 है वहां पे भी सेक्शन 42 के कंप्लायंस की बात हो रही है, सेक्शन 62 के कंप्लायंस की बात हो रही है। क्लॉज 13 में भी सेक्शन 188, 177 के कंप्लायंस की बात हो रही है। क्लॉज 15 के अंदर सेक्शन 192 के कंप्लायंस की बात हो रही है। तो ये सारे क्लॉजेज ऐसे हैं जहां पे सेक्शन स्पेसिफिक बातें हो रही हैं और सेक्शन के कंप्लायंसेस के रिस्पेक्ट में बात हो रही है, ठीक है। तो बहुत सिंपल है भाई, बहुत आसान है, आप इजीली क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लॉज नंबर याद रहता है, बहुत अच्छी बात है। Clause number, para number, date सब लिख के आना, और याद नहीं होता है तो मैंने जो ऑल्टरनेटिव प्रेजेंटेशन आपको सिखाया है आप उस प्रेजेंटेशन को यूज़ करके आना, कोई परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, right. So this is what you have to remember in this very chapter, that is CARO 2020.